तो आज क्या हमारी रैसिपी है अरवी की मसालेदार सूखी सबजी जिसमें ना तो लसुन का यूज होगा ना प्याज का और ना हिट टमाटर का बहुत जल्दी और क्विक बनने वाली रैसिपी है तो सबसे पहले हमें अरवी को अच्छे से दो के और इस तरह काट लेंगे अब हम एक कड़ाई में तेल गरम करेंगे और इसमें डालेंगे एक चमच जीरा आदा चमचा जुवाइन और आदा चमचल दी पाउडर इसे के साथ हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी हींग अब हम इसमें डालेंगे हमारी अरवी और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और यह काफी इजी और काफी टेस्टी रेसिटी है इसमें ना ही अनियन का यूज होगा और ना ही यूज होगा प्याज का अगर आप चाहें तो इसमें जिंद्र गालिक टेस्ट डाल सकते हैं अब हम अमारी अरवी को मेडियम फिलिंग पर चाह से पांच माच के लिए डक्तर पकाएंगे अब हमारी सब जिलग बगा आधी को को चुकी है तो अब हम इसमें डालेंगा हमारे मसाले जिसमें किया है एक चमच लाल मिर्स पाउडर एक चमच दन्या पाउडर आदा चमच गरम मसाला और आदा चमच की चंकी और इसी के साथ हम इसमें डालेंगे आदा चमच हम चूर अच्टेस्ट आए और मसाले को अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसे दो बारा तीन से चार मिनित डखकर पकाएंगे तो यह हमारी अर्वी की सोखी मसाले दार सब जी त्यार हो चुकी है एक बार आप इसे चमच से कट करके देख ले अर्वी पूरी तरह से कल चुकी है तो यह थी हमारी आज की रेसिपी आई होप आप लोगों को अच्छे लगी होगी बहुत इजी और जल्दी बनने वाली रेसिपी है तो आप इसे जरूर ट्राई करना थेंक यू